नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम भारत सरकार के द्वारा आने वाले समय के लिए जो भी टारगेट फिक्स किए गए हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आपके किसी भी प्रकार के लिए यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस बार 20 फरवरी के दिन Unacademy के ऊपर एक कॉम्बैट होगा और यह जो कॉम्बैट है इस बार आपके सभी प्रकार की परीक्षाओं के लिए होगा। चाहे आप SSC की तैयारी कर रहे हैं, बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप इस कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं। तो देखिए, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इस टेस्ट के लिए एनरोल कर सकते हैं। ये जो टेस्ट है वह 20 फरवरी को बैंक एग्जाम के लिए होगा दिन में 10 बजे, SSC के लिए होगा 2 बजे और रेलवे के लिए होगा यह एग्जाम 5 बजे। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस टेस्ट में आप लोग जरूर शामिल हों और इसके लिए आपको जो लिंक मिलेगी उसके ऊपर क्लिक करना है और अगर आपसे कोड पूछा जाता है तो यूज करिएगा कोड KV10 और आप सभी लोग इस टेस्ट में इनरोल कर सकते हैं। टॉप रैंक आने पर आपको ये सारे प्राइज Unacademy की तरफ से दिए जाएंगे। इसके अलावा फरवरी महीने में Unacademy के ऊपर काफ़ी शानदार ऑफर भी चल रहे हैं, तो अगर आपको Unacademy के ऊपर कोई कोर्स खरीदना है तो उसके लिए भी आप लोग इस नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि जब आप किसी भी कोर्स को परचेज करने के लिए मेरा कोड यूज करेंगे KV10, तो इससे आपको 10% का Discount मिलेगा। लेकिन अगर आप किसी भी कोर्स पर मैक्सिमम Discount चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर जो है इसके ऊपर संपर्क कर सकते हैं और किसी भी कोर्स पर 25 से 30% तक का Discount अवेल कर सकते हैं। Unacademy के ऊपर मेरी लाइव क्लास भी होती है। अगर आप इस क्लास को जो ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप इन सारी क्लासेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि भारत ने किस वर्ष तक एक बिलियन टन कार्बन एमिशन को कम करने की घोषणा की है? तो ये जो घोषणा है पिछले साल पीएम मोदी के द्वारा की गई, जब वह कॉप 26 के सम्मेलन में शामिल हुए थे। तो भारत सरकार का ये लक्ष्य है कि वर्ष 2030 तक हम लोग एक बिलियन टन कार्बन एमिशन को कम करेंगे। तो जरूर इसके बारे में ध्यान रखिएगा। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कॉप 26 के दौरान पीएम मोदी ने 2030 तक अर्थव्यवस्था की जो कार्बन इंटेंसिटी है इसको कितने प्रतिशत तक कम करने की घोषणा की है? तो ध्यान रखिएगा, अर्थव्यवस्था में जो आपकी कार्बन इंटेंसिटी है इसको 45% तक कम किया जाएगा और इसके लिए भी 2030 का टारगेट है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पीएम मोदी ने किस वर्ष तक 50% भारत की जरूरत के लिए जो ऊर्जा है उसको स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों से प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो पीएम मोदी ने ये कहा है कि हमारे देश को जितनी बिजली की जरूरत होती है उसका 50% हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त करेंगे और इसके लिए टारगेट रखा गया है 2030 का। कब का है? तो इसके लिए भी 2030 का ही टारगेट है। ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2021 में पीएम मोदी के द्वारा किस वर्ष तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो अगर हम लोग एनर्जी न्यूट्रल की बात करें तो इसका टारगेट है 2047 का। कब का? 2047 तक पीएम मोदी ने भारत को एनर्जी न्यूट्रल बनाने का लक्ष्य रखा, एनर्जी इंडिपेंडेंट बनाने का लक्ष्य रखा है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। देखिए, एनर्जी न्यूट्रल बनाने का सिंपल सा मतलब है कि हम लोग यहाँ पर जो विभिन्न प्रकार के रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स हैं उनका उपयोग करेंगे और जो हमारी अर्थव्यवस्था होगी वह आपके फॉसिल फ्यूल के ऊपर बहुत ही कम डिपेंडेंट होगी। तो ये टारगेट है 2047 तक का, ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कॉप 26 के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने किस वर्ष तक 500 गीगावाट स्वच्छ ऊर्जा के उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो ये भी जो टारगेट है इसे भी रखा गया है 2030 के लिए। कब के लिए? 2030 के लिए ये टारगेट रखा गया है, तो इसके बारे में भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन फिलहाल के लिए यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार के द्वारा किस वर्ष तक मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? तो हमारे भारत सरकार का ये लक्ष्य है कि अपने देश से 2030 तक हम लोग मलेरिया को पूरी तरीके से समाप्त कर देंगे और इसके लिए सरकार के द्वारा कई सारे कार्यक्रम भी चल रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आप सभी को ये पता होगा कि मलेरिया नाम की जो बीमारी होती है वह मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से फैलती है, तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में। ऑप्शन फिलहाल के लिए डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार के द्वारा किस वर्ष तक पेट्रोल में 20% एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये भी आपको जरूर याद रखना है। भारत सरकार का पहले ये टारगेट था कि हम लोग 2030 में इस प्रकार की ब्लेंडिंग करेंगे, लेकिन अब इन्होंने कहा है कि जो हमारा पेट्रोल होता है उसमें हम लोग 2025 तक एथेनॉल मिलाएंगे। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो 20% का जो टारगेट है ये आपका रखा गया है 2025 के लिए, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 तक भारत के किस शहर में पहली समुद्री सुरंग के निर्माण का लक्ष्य रखा गया है? तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ पर जो पहला समुद्री सुरंग है इसका निर्माण किया जाएगा मुंबई में, और ये टारगेट है सरकार का 2023 का। जरूर इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक नव भारत साक्षरता अभियान के अंतर्गत 100% साक्षरता का लक्ष्य रखा है? तो यहाँ पर ये जो टारगेट है वो रखा गया है 2027 तक के लिए। ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कि पिछले साल यानी कि 2021 में सरकार के द्वारा यहाँ पर नव भारत लिटरेसी अभियान की शुरुआत की गई है। ये जो हमारा कैंपेन है यह 1 अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2027 तक चलेगा और सरकार का लक्ष्य ये है कि हमारे यहाँ पर जो 5 करोड़ इलिटरेट पीपल हैं जिनकी एज ग्रुप 15 साल से कम है उनको यहाँ पर साक्षर बनाया जाए। तो इसी के लिए ये अभियान चलेगा। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश ने 2050 तक नेट जीरो का लक्ष्य रखा है? तो अगर हम लोग नेट जीरो की बात करें तो ये टारगेट रखा गया है यूके के द्वारा। किसने कहा है? यूके ने कहा है कि हम लोग 2050 तक नेट जीरो हो जाएंगे। तो ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये आपको ध्यान रखना है। वैसे ये जो टारगेट है ये हमारे महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन का है कि 2050 तक हम नेट जीरो होंगे और इस पर सहमति दे दी है यूके ने, और यूके ऐसा करने वाला पहला देश है। आपको यहीं पर यह भी ध्यान रखना है कि चाइना ने कहा है कि हम 2060 तक हो जाएंगे नेट जीरो। तो ऑप्शन सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय रेलवे ने वर्ष 2021-22 तक कितने मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो भारतीय रेलवे के द्वारा 1000 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में कितने वर्षों में भारत का जो रक्षा क्षेत्र है इसको 5 अरब डॉलर तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो ध्यान रखिएगा ये जो घोषणा है वो डिफेंस एक्सपो में हुई थी जो कि 2020 में लखनऊ में हुआ था, और टारगेट है कि अगले 5 वर्षों में हमारे यहाँ का जो डिफेंस सेक्टर है इसको हम लोग 5 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। तो ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल के लिए यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक 1 बिलियन टन कोयले के उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो ये जो 1 बिलियन टन कोयले के उत्पादन का लक्ष्य है ये हमने रखा हुआ है 2024 के लिए। कब? 2024 तक हम लोग 1 बिलियन टन कोयले का उत्पादन करेंगे। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक सड़क पर शून्य मृत्यु दर का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो ये जो जीरो मोर्टेलिटी रेट है, इसके लिए हमारा टारगेट है 2030 का। कब का है? 2030 के लिए टारगेट रखा है कि हमारे यहाँ पर जो रोड एक्सीडेंट से डेथ होती है उसको हम लोग शून्य तक लाएंगे। तो ऑप्शन डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक भारत को ट्रांस फैट से मुक्त रखने का लक्ष्य रखा है? तो अगर हम लोग ट्रांस फैट की बात करते हैं, इसको मुक्त रखने का लक्ष्य रखा गया है 2022 का। ये आप लोग देख सकते हैं, trans fat free India at 75 by 2022। तो ये टारगेट है सरकार का, हालांकि अभी ये अचीव नहीं हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने वर्ष 2022 तक कितने गीगावाट सौर ऊर्जा के उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो देखिए, अगर हम लोग 2022 की बात करते हैं तो 175 गीगावाट हमने स्वच्छ ऊर्जा के उत्पादन का लक्ष्य रखा है और इस 175 गीगावाट में हमारे बहुत सारे सेक्टर हैं, उसमें से जो सौर ऊर्जा का सेक्टर है उसका टारगेट है 100 गीगावाट का। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि 100 गीगावाट हम लोग उत्पादन करेंगे 2022 तक। ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अब मैं आपको सेक्टर वाइज दिखा देता हूँ। देखिए, सरकार का टारगेट है कि 175 गीगावाट हम लोग करेंगे, जिसमें से 100 गीगावाट सौर ऊर्जा का है, 60 गीगावाट की बात करें तो ये पवन ऊर्जा का है, 10 गीगावाट आपके जैव ऊर्जा का है और 5 गीगावाट है जल ऊर्जा का। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक किसानों की आय को दुगना करने का लक्ष्य रखा है? देखिए, मैं आपको बताऊं कि 2015 में भारत सरकार ने टोटल 10 पॉइंट निर्धारित किए थे जिनको 2022 तक अचीव करना था। हालांकि इस बार का जो बजट आया उसमें से इन 10 पॉइंट में से किसी का कोई जिक्र नहीं किया है सरकार ने। फिलहाल आपने इसका एडवर्टाइज भी बहुत देखा होगा कि 2022 तक किसानों की आय दुगना हो जाएगी और मेरे हिसाब से किसानों की जो आय है वह आपकी कम हो गई है, दुगना होने की बात तो काफ़ी दूर है। फिलहाल के लिए आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान रखना है कि ऑप्शन ए होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न भी एक जुमला ही है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक भारत की जीडीपी को 5 ट्रिलियन डॉलर करने का लक्ष्य रखा है? तो ध्यान रखिएगा, ये जो हमारे जीडीपी है इसका टारगेट है 2024 का, यानी कि भारत सरकार ने ये कहा है कि हमारी जो जीडीपी है वह 5 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगी 2024 तक। अगर हम लोग करंट सिनारियो की बात करें तो हमारी जो जीडीपी है वो लगभग 3 ट्रिलियन डॉलर के आसपास है, यानी कि 2 ट्रिलियन हमको अगले 2 सालों में अचीव करना है। ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक देश से टीबी को पूरी तरीके से समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो भारत सरकार का ये टारगेट है कि हम लोग अपने देश से 2025 तक टीबी को पूरी तरीके से समाप्त कर देंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जरूर ध्यान रखिएगा। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक भारत से एड्स के उन्मूलन का लक्ष्य रखा है? तो अगर हम लोग एड्स की बात करते हैं तो इसके समाप्ति का जो टारगेट है वो 2030 रखा गया है। ध्यान रखिएगा 2030 तक हम लोग एड्स को अपने यहाँ से समाप्त करेंगे, ऐसा टारगेट हमारे भारत सरकार का है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जल जीवन मिशन के अंतर्गत किस वर्ष तक केंद्र सरकार का जो सभी ग्रामीण क्षेत्र हैं उसमें स्वच्छ जल पहुंचाने का लक्ष्य है? तो आपने इस योजना के बारे में बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा और भारत सरकार का ये लक्ष्य है कि 2024 तक हमारे पूरे भारत में जो भी ग्रामीण क्षेत्र के हाउस होल्ड हैं उनको हम लोग यहाँ पर पाइप के जरिए स्वच्छ जल उपलब्ध कराएंगे। खास तौर पे जो गांव के लोग होंगे उन्होंने देखा होगा कि उनके गांव में टंकी वगैरह बन रही है या फिर बन भी गई होगी, कुछ जगह पर इसकी सप्लाई भी शुरू हो गई है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण लक्ष्य है जिसको 2024 तक अचीव करना है। सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार की किस वर्ष तक सभी को घर उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है? तो अगर हम लोग घर की बात करते हैं तो केंद्र सरकार ने यह भी कहा था कि 2022 तक हमारे देश में जितने भी लोग हैं उन सभी के पास में पक्का घर होगा और ये टारगेट भी इसी साल पूरा होना था। हालांकि सरकार ने इसके बारे में भी कुछ नहीं बताया है। ऑप्शन फिलहाल के लिए डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक 100 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो हमारे यहाँ पर अगर हम लोग 100 नए नए हवाई अड्डे की बात करें तो इसका टारगेट है 2024 का। अभी हमारे देश में लगभग 100 से 110 के बीच में हवाई अड्डे हैं। सरकार का टारगेट है कि 2024 तक हमारे देश में 100 और नए हवाई अड्डे होंगे। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक 2.6 करोड़ हेक्टेयर बंजर भूमि को उपजाऊ बनाने का लक्ष्य रखा है? तो भारत सरकार का ये जो टारगेट है इसे अचीव किया जाएगा 2030 तक। कब तक? 2030 तक इसको अचीव करने का लक्ष्य रखा है भारत सरकार ने। ऑप्शन फिलहाल के लिए डी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो आप लोग देख सकते हैं जो हमारे यहाँ पर एक सम्मेलन हुआ था United Nation Convention to Combat Desertification UNCCD, उसी में भारत सरकार के द्वारा ये घोषणा की गई थी कि हम लोग अपने यहाँ पर इस टारगेट को 2030 तक अचीव करेंगे। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अमेजन कंपनी ने किस वर्ष कार्बन तटस्थ होने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो देखिए अमेजन कंपनी की बात करें तो इनका टारगेट है 2040 का। वहीं पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि भारतीय रेलवे ने ये कहा है कि हम लोग 2030 तक कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने किस वर्ष तक कार्बन तटस्थ होने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो अगर हम माइक्रोसॉफ्ट कंपनी की बात करें तो इनका टारगेट है 2030 का। कब का? माइक्रोसॉफ्ट ने 2030 तक कार्बन न्यूट्रल होने की घोषणा की है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे के अनुसार किस वर्ष तक भारतीय रेलवे का 100% विद्युतीकरण किया जाएगा? तो 100% जो हमारी ब्रॉड गेज रेलवे लाइन है उसको विद्युतीकरण कर दिया जाएगा और इसके लिए टारगेट है 2023 का। तो ये भी आपको जरूर ध्यान रखना है, 2023 में हम इस टारगेट को अचीव करेंगे, तो ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल के लिए यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग को समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? तो जो आपकी सिंगल यूज प्लास्टिक होती है इसके इस्तेमाल का जो आखिरी वर्ष है ये हमारा 2022 ही है, यानी कि सरकार ने कहा है कि जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसका यूज हम लोग नहीं करेंगे 2022 तक, 2022 के बाद, तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक 300 मैट्रिक टन स्टील के उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो 300 मैट्रिक टन स्टील के उत्पादन का जो टारगेट है ये रखा गया है 2030 तक के लिए। कब? 2030 तक भारत सरकार ने 300 मैट्रिक टन स्टील के उत्पादन का टारगेट फिक्स किया है, तो ऑप्शन फिलहाल के लिए डी होगा यहाँ पर करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि भारत सरकार ने 5 वर्षों में कितने निगमों और शहरों में वन निर्माण का लक्ष्य रखा है? तो ध्यान रखिएगा, इसके लिए टोटल आपके 100 निगम और शहरों में वन निर्माण का टारगेट है भारत सरकार का, सॉरी 200 में, तो ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, केंद्रीय मंत्री जो उस समय के थे प्रकाश जावड़ेकर साहब, उन्होंने हमारे जो शहरी क्षेत्र हैं वहां पर वन आवरण क्षेत्र को बढ़ाने के लिए इसकी घोषणा की थी और उसी समय ये कहा गया था कि जो हमारे यहाँ पर 200 निगम और शहर हैं वहां पर हम लोग वन निर्माण करेंगे। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, यहाँ पर ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से जो भी हमारे गवर्नमेंट के महत्वपूर्ण टारगेट थे उनको हमने डिस्कस कर लिया है। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई टारगेट मिस हुआ है तो उसके बारे में आप लोग नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, और अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो कमेंट में टाइप करिएगा yes I can do it. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।